Hello, how are you students? Samithi English Medium School, Standard 8, Subject Sanskrit, Lesson number 6. Vinod Padani means entertaining verses. Students, आज हम दोबारा विनोद पदानी का वन टू सिक्स श्लोक का रिवीजन करते हैं। Let's start students Vinod Padani का रिवीजन के लिए। हमारा फर्स्ट श्लोक है। स्टूडेंट्स, आप मेरे साथ ये श्लोक भी गाइए। सदा वक्री सदा क्रूर कन्या राशि स्थितः सदा सदा पूजाम अपेक्षते जा माता दसमो ग्रह। Means always crooked, always cruel and always residing in the Kanya Rashi. He who always expect to be served and felicitated. Thus, a son-in-law is the tenth planet. पता चला ना स्टूडेंट्स? अब हमारा सेकंड श्लोक है। टका धर्म टका कर्म टका ही परम तपः यस्य हस्ते टका नास्ति हाटके टक टकायति। It means students, ये श्लोक पैसे के यानी कि मनी के बारे में है। आज के समय में मनी का जो इम्पोर्टेंस है ये इसके द्वारा हमें पता चलता है। तो उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन है, money is religion, money is duty, money is the highest patience, the one in whole hand there is no money, wanders aimless in the market. Students, इसी तरह हमें थर्ड एंड फोर्थ श्लोक भी गाना है और उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन करना है। तो थर्ड श्लोक है, घटम भिन्दात पटम छिन्दात कुर्याद रस भरोहणम एन केन प्रकारेण प्रसिद्धः पुरुषो भवेत्। Means by smashing an earthen pot, by ripping clothes और by riding on a donkey, man should become famous in any which way. पता चला ना कि प्रसिद्ध होने के लिए पर्सन कुछ भी करता है। हमारा फोर्थ श्लोक है, उंटणाम हि विवाहेषु गीतं गायन्ति गर्दभाः परस्परं प्रसन्ति अहोरूपम।
अहो ध्वनिः। स्टूडेंट्स, इसका ट्रांसलेशन है इंग्लिश में, really donkey singing in the marriage ceremony of camels, they praise each other. Oh what a beautiful form, oh what a sweet voice. यानी कि इस श्लोक के अंदर ऊंट गधे से यानी कि डोंकी से बोलता है कि तू कितना सुंदर गाता है, कितना अच्छी तेरी वॉइस है। और डोंकी कैमल को बोलता है तेरा लुक कितना अच्छा है। स्टूडेंट्स, इसी तरह हम फिफ्थ एंड सिक्स श्लोक भी देख। हमारा फिफ्थ श्लोक है कन्या वर्यते रूपम माता वितम पिता श्रुतम बांधवाः कुलम इच्छन्ति मिष्टान्नमितरे जनाः। यानी कि हम लड़के में क्या गुण देखते हैं वो इस श्लोक में बताया गया है। A girl likes looks, a mother to wealth and a father like the education. The relative give importance to, to the of the family wall other went with disease. पता चला ना स्टूडेंट्स? अब हमारा लास्ट श्लोक, वैद्यराज नमस्तुभ्यं यमराज सहोदर यमस्तु हरति प्राणान वैद्यः प्राणान धनानि च। स्टूडेंट्स, ये लास्ट श्लोक हमें आज के समय में यमराज और डॉक्टर की कंपेयर किया गया है कि यमराज है वो हमारे ओनली प्राण हरता है, पर आजकल के जो डॉक्टर है वो उसकी कोई गारंटी नहीं है कि आदमी बच जाएगा। वो प्राण भी लेता है और उसके साथ वो धन यानी कि पैसे भी लेता है। तो इसका ट्रांसलेशन है, O doctor, great brother of Yamraj, salute to you. Yam only take away life और doctor take away life and money too. पता चला ना स्टूडेंट्स, ये सिक्स श्लोक का ट्रांसलेशन था। स्टूडेंट्स, अब हम आगे ग्लोसरी देखते हैं। स्टूडेंट्स, सिक्स लेसन की ग्लोसरी। फर्स्ट है वक्री मीन क्रॉकेट, सेकंड जामाता mean son in law, third हाटके मीन्स मार्केट, फोर रासभः मीन्स डोंकी एंड फिफ्थ कन्या राशि स्थितः मीन्स रेसिडिंग इन the कन्या राशि।
आगे देखते हैं। सिक्स गर्दभः मीन्स डोंकी। सेवन उंटः मीन्स कैमल्स। एट वित्तम मीन्स टू वेल्थ। नाइन सहोदरः मीन्स ब्रदर। टेंथ टका मीन्स मनी। एंड इलेवन टक टकायते मीन्स वंडर्स एम लेस। स्टूडेंट्स आगे है ट्वेल्व भिंदात मीन्स ब्रेकिंग। थर्टीन छिंदात मीन्स रिपिंग। फोर्टीन पटम with cloth. And fifteen श्रुतम means to education. Students पता चला ना हमें ये फिफ्टीन तक जो ग्लोसरी है वो आपको आपकी नोटबुक में लिखनी है। ये मैं वर्कशीट में नहीं लिख लिखने वाली, इसीलिए आपको ये पूरी ग्लोसरी आपकी नोटबुक में स्टार्टिंग में लिखनी है। Thank you students, take care.